दशमो अध्यायह शुम्भ वद्ध मैं मस्तक पर अर्ध चंद्रधारण करने वाली शिव शक्ती स्वरूपा भगवती कामेश्वरी का फिर्दय में चिंतन करता हूँ वे तपाए हुए सुवर्ण के समान सुन्दर हैं सूर्य, चंद्रमा और अगनी ये ही तीन उनके नेत्र हैं तथा वे अपने मनोहर हाथों में धनुश्बान, अंकुष, पाश और शूल धारण किये हुए हैं रिशी कहते हैं, राजन अपने प्राणों के समान प्यारे भाई निशुम्भ को मारा गया देख, तथा सारी सेना का संगहार होता जान शुम्भ ने कुपित होकर कहा दुष्ट दुर्गे, तु बल के अभिमान में आकर जूट मूट का घमण ना दिखा, तु बड़ी मानिनी बनी हुई है, किन्तु दूसरी स्त्रियों के बल का सहारा लेकर लड़ती है देवी बोली, ओ दुष्ट, मैं अकेली ही हूँ, इस संसार में मेरे सिवा दूसरी कौन है, देख, ये मेरी ही विभूतिया है, अतह, मुझ में ही प्रवेश कर रही है तदंतर ब्रह्मानी आदी समस्त देविया, अंबिका देवी के शरीर में लीन हो गई, उस समय केवल अंबिका देवी ही रह गई देवी बोली, मैं अपनी एश्वर्य शक्ती से अनेक रूपों में यहां उपस्थित हुई थी, उन सब रूपों को मैंने समेट लिया, अब अकेली ही युद्ध में खड़ी हूँ, तुम भी स्थिर हो जाओ रिशी कहते हैं, तदंतर, देवी और शुम्भ, दोनों में सब देवताओं तथा दानवों के देखते देखते, भयंकर युद्ध छड़ गया बाणों की वर्षा तथा तीखे शस्त्रों, एवं दारुण अस्त्रों के प्रहार के कारण, उन दोनों का युद्ध सब लोगों के लिए बड़ा भयानक प्रतीत हुआ उस समय अंबिका देवी ने, जो सैंकडों दिव्य अस्त्र छोड़े, उन्हें दैतिराज शुम्भ ने उनके निवारक अस्त्रों द्वारा काट डाला इसी प्रकार शुम्भ ने भी जो दिव्य अस्त्र चलाए, उन्हें परमेश्वरी ने भयंकर हुंकार शब्द के उच्चारण आदी द्वारा, खिलवार में ही नश्ट कर डाला तब उस असुर ने सैंकडों बानों से देवी को आच्छादित कर दिया यह देख, क्रोध में भरी हुई उन्हें देवी ने भी बान मार कर उसका धनुष काट डाला धनुष कट जाने पर फिर दैतिराज ने शक्ती हाथ में ली, किन्तु देवी ने चक्र से उसके हाथ की शक्ती को भी काट गिराया तत्पस्चात दैतियों के स्वामी शुम्ह ने सौ चांदवाली चमकती हुई ढाल और तलवार हाथ में ले, उस समय देवी पर धावा किया उसके आते ही, चंडिका ने अपने धनुष से छोड़े हुए तीखे बाणों द्वारा, उसकी सूर्य किरणों के समान उज्वल ढाल और तलवार को तुरंत काट दिया फिर उस दैत्य के घोड़े और सार्थी मारे गए, धनुष तो पहले ही कट चुका था, अब उसने अंबिका को मारने के लिए उद्यत हो भयंकर मुद्गर हाथ में लिया उसे आते देख देवी ने अपने तीक्षन बाणों से उसका मुद्गर भी काट डाला तिसपर भी वह असुर मुक्का तान कर बड़े वेग से دेवी की ओर छप्टा उस दैत्य राज ने देवी की चाती में मुक्का मारा, तब उन देवी ने भी उसकी चाती में एक चाटा जड़ दिया देवी का थपड़ खाकर दैतिराज शुम्भ प्रित्वी पर गिर पड़ा, किन्तु पुनह सहसा पूर्ववत उठकर खड़ा हो गया फिर वह उचला और देवी को उपर ले जाकर आकाश में खड़ा हो गया तब चंडिका आकाश में भी बिना किसी आधार के ही शुम्भ के साथ युद्ध करने लगी उस समय दैत्य और चंडिका आकाश में एक दूसरे से लड़ने लगे उनका वह युद्ध पहले सिध और मुनियों को विसमय में डालने वाला हुआ फिर अम्भिका ने शुम्भ के साथ बहुत देर तक युद्ध करने के पस्चाथ उसे उठा कर घुमाया और प्रिथवी पर पटक दिया पटके जाने पर प्रिथवी पर आने के बाद वह दुरात्मा दैत्य पुनह चंडिका का वध करने के लिए उनकी ओर बड़े वेग से दोड़ा तब समस्त दैत्यों के राजा शुम्भ को अपनी ओर आते देख देवी ने त्रिशूल से उसकी छाती छेद कर उसे प्रिथवी पर गिरा दिया देवी के शूल की धार से घायल होने पर उसके प्राण पखेरू उड़ गए और वह समुद्रों, द्वीपों तथा पर्वतों सहित समूची प्रिथवी को कंपाता हुआ भूमी पर गिर पड़ा तदंतर उस दुरात्मा के मारे जाने पर संपूर्ण जगत प्रसन एवं पूर्ण स्वस्थ हो गया तथा आकाश स्वच्छ दिखाई देने लगा पहले जो उत्पात सूचक मेघ और उलका पात होते थे वे सब शान्त हो गये तथा उस दैत के मारे जाने पर नदिया भी ठीक मार्ग से बहने लगी उस समय शुम्भ की मृत्यू के बाद संपूर्ण देफताओं का हृदय हर्ष से भर गया और गंधर्व गंधुर गीत गाने लगे दूसरे गंधर्व बाजे बजाने लगे और अपसराएं नाचने लगी पवित्र वायू बहने लगी सूर्य की प्रभा उत्तम हो गई अगनी शाला की बुजी हुई आग अपने आप प्रज्वलित हो उठी तथा संपूर्ण दिशाओं के भयंकर शब्द शान्त हो गए इस प्रकार श्री मारकंडे पुराण में सार्वनिक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्म में शुंभ वद नामक दस्वा अध्याय पूरा हुआ